मुकती बोलो स्री गन शाम शास आरू अमारा भगवान नाना ने तमारा खुदा मोटा ए वक्ते अकबर केचे कि अमारा खुदा ने प्रुथी पर कोई काम करू होई तो पोता नी जाते नथी आओ पड़तो पोता ना पैगंबर द्वारा काम चलावी लेचे काम पुर्ण करीश केचे तारह भगवान ने प्रुथी पर कोई काम करू होई तो जाते आओ पड़े छे भगवान नी नानप थेई ये भगवान नी अमरियादा थेई जाई असामर थी केवाई जेम मैसाना नगरपाली कानू गटर लाइन नू काम चाले जिन मनमों अनसी जाते खुदवावे तो एतो किटली बदी येनी मरियादा केवाई अन किटली बदी असामर थी केवाई एने तो ये पड़ार वानू क्या थी वेना संकल्प मात्रे एक काम थई शके एतली अकबर केची तारा भगवान करता अमारा खुदा मोटा चेने प्रुथिव पर प्रत्यक्ष्रिते आवू पड़तू नथी बिर्बल ते समय के उत्तरापता ना थी थोड़ाक दिवसो वित्या अने पची बिर्बले नगर नी अंदर एक आयोजन करियो एक मंदीर बनावियो मंदीर कोनू बनावियो तो अकबर नू मंदीर बनावियो मुर्ती अकबर नी पदरावि मुसलिम लोको नी अंदर तो मंदीर न होई एमा मुर्ती पुजानों तो विरोच चे निशेद चे छता पण अकबर नी मुर्ती ये बिरबले पदरावी एक बाई ने कीदू के तमारे ये पुजारी तरीके सेवा करवानी चे एके पण अकबर नी एके दर महीने 500 सोनामर मल शे एके बोल अभीजा कोनी करवानी चे जेनी केशो एनी करीशो पईसा मले तो बदा सेवा पुजा करवा माटे तैयार थाई जाए आम तो अकबर नी मुर्ती न होई शके पण पईसा प्राप्त थता था एले केशे पुजा करीश परन तुमारे आरती कई उतारवानी तो बिर्बले राज्यमा केटलाक विद्वानों कवियों लेखको है तेवनी पासे जई अकबर देवी भी आरती पन बनावी देवडावी थाल बनावी देवडावे आ अकबरना नामना पछी रटन बजन बनावी देवडावे आ अकबरना नामना आँ बाई सवारे औने सांझे भे समय अकबर नी आरती उतारे अकबर ना गड़ामा पुष्प माडा पेरावे चे गामनी बाईयों ने बेगा करी औने बजन संध्यानो रोज कारिकरम राखे चे अकबर ना बजन गाई चे औने गवडावे चे खुब अकबर ना बजन नी अंदर मस्त बनी गई छे आ समाचार थुड़क दिवसोबाद अकबर ना काने पोचे है कोई अकबर नेकिदू जहापना आपड़ा राज्यनी अंदर गामना चौकनी अंदर अच बराबर खुब मटू मंदीर बनियु छे अकबर के सारू बलेने हिंदू पोतानी बजन बक्ती करता मंदीर बने तो सारू जुचे परन्तु कोई के समाचारा प्याग जहापना एबीजा कोईनू नहीं परन्तु आपनू मंदीर बनियु छे अक्बर के हमारा मंदिर हमारा मुसल्मानी अंदिर तो मंदिर होई शके नी आपड़ू मंदिर शेयनू बनावियो एके चे आपनी मुर्ती पदरावी चे अनेक बाई खुबज प्रेम पुर्वक प्रेम लक्षना बक्ती आपनी मुर्ती समक्ष अदा करी रही चे आपने प्रसन्य करवा दून, किर्तन, बजन, थाल, आरती एक खुब बावती करे चे अकबर या वात जानी ए समय कहीं जिन बोलया थुड़ाक दीवसोपची रात्रे वेश पल्टो करी अने अकबर पोताना हाथमा केटलीक सोना महोर दागीना एवदू लईने पिला मंदीर पासे पहुचया रात्री नो समय हतो पेली बावी सुती हती एज वक्ते द्वार खटखटावया पेली बावी जागी ने पुछे चे कौन चो एके जेनू बजन करे चे ये चुँ अने पची तो द्वार खुलया अंदर प्रवेश्पा मिया पेली बावी केच उडखाया नहीं एके जे मुर्ती पदराई चे ने मारा नामनी हुँ अकबर पोते चुँ ओ क्या बादशाह आप पदार्या अने एज वक्ते अकबर पोते पुतानी साथे जे कई दागी ना सोना मोहर लावया हुए चे पेली बावी ने बक्षीस आपवा जता हुए चे के हुँ तारा पर खुब प्रसन ने थियो चु तो आटली सुन्दर भक्ती मारी करी रही चे कले ताने बक्षीस आपवा माटे पदार्यो चु जे आपवा जता हाता एज वक्ते बिरबल पन पाचलती प्रगट थेया बिरबल के जहाँ अपना आटली मोडी राते केम आवू थयू एके ना ना बिरबल काई जिनी ना के मा मारा थी छुपाव शोनी बोलो श्याना माटे आवू उपड़ियू ए वक्ती अकबर केछे जोने बिरबल आब आईये केटली सुन्दर मारी मुर्ती यां पदरावी चे सवार बपोर सांज मने थाल करे चे आरती करे चे मारा नामनी माला फिरवे चे मनें थयू काटली सुन एपड करी शक्य होत अकबर केछे बिरबल कोई पटावालानू काम न चाले आबाँ बिरबल केछे तो पटावाला थी पते हो न होत तो मने की दुआत तो होई आवी ना पियावत आटली मौडी रात रे साड़ा बार डोड वागे आप अईया पदार्या उजागरों वेठ बिरबल केछे जहां अपना प्रश्ण न उत्तर मली गयो एके शू उत्तर आथी कितलाक मैना ओ पुर्वे आपे पुछूतू के तारा बगवान करता अमारा खुदा मोटा कारण के अमारा खुदा तो पेगंबर थी काम चलावी लेचे प्रुथी पर पधारता न थी आजे बगवान पेगंबर थी काम चलावी लेता न थी जाते पदा रेचे तमारा खुदा पेगंबर थी काम चलावी लेचे अमारा बगवान तो बक्तों ना मनुरत पूरा करवा माटे स्वयम पोते अवतर रेचे कारियाणी ना पांचमा वच्नारुतनी अंदर बगवान स्वामिदारायणी पोते कहेँ छे कि बगवान आ पुरुथी पर शा माटे पदारेचे बगवान दारे तो आकाशनी अंदर रहा थका पोताना दामनी अंदर रहा थका पण असुरों नों सहार करी शके चे छता पण प्रुथी पर दर्मना स्थापन माटे असुरों ना उच्छेद माटे अने पोताना प्रेमी वक्तोंने लाड लडावा माटे बगवान आ अवनी उपर पदारी रहा चे राम चरित मानस मा राम प्रागट्टे नी कईक गडियों गणई रही चे सती ए शिवजी ने पुछी रहा था के राम श्या माटे प्रुथी पर अवतर्या परन्तु ते समय के एक संका संशय थयो यग्णनी अंदर बढ़ी मुवा वीजो जन्म प्राप्त थयो पार्वती नो हवे शिव अने पार्वती कैलास नी अंदर बैठा चे बनने वचे समवाद चाली रहा चे पार्वती पूछे चे के राम प्रुथी पर शा माटे पदार्या ए रामा अवतर ना केटलाक हेतु मने जणावो ए समय शिव ए पार्वती ने रामा प्रुथी पर शा माटे पदा ए स्थान उपर त्यां जय वीजय ए बगवान ना पारशद हता। सनकादिक न उल्लेख आपड़ा शास्त्रमा आवेज़े खुब विद्वता युक्त हता, साधुताई संपन हता, परन्तु सनकादिक हमेशा वर्ट्डे ड्रेस नी अंदर जरे हता, नगन वेश नी अंदर जरे काई बीजा कई वस्त्रपोताना शरीरूपर दारण करता नोता जेवा आ बगवान विष्णूने मडवा माटे आवे आ बगवानना उत्तम भक्त हता, परन्तु एमनो आवो वेश जोयो शरीरूपर नगनता जोयी अने जय विजये मशकरी करी एके तमारावा हाल चने बगवानने मडवा माटे शूजवाना, बगवानना भक्तने उडखी न शक्या, अपमान करीना क्यू सनकादी केचेक अमारे बगवानने मडवू ए जरूरी चे, छता पन पिलालोकोने सत्तानों कईक मद होये चे, अहंकार होये चे गई काले आपड़े जोयू तु नहीं कोई अस जनमा जगमा ही प्रभूता पाई जाही मदना ही कैंक सत्ता मले पदवी मले अनि चक्कस मानस्तना मन्नी अंदर अहंकार ए प्रवेश करीच जाये छे रोड़ पर ट्रक के लगजरी ले निकड़े आवे पची साइकल वड़ानी चिनता मोटे बागे ड्राइवरों करता न थी जे रफ चलावता होई कांके ने खबर चे के आपड़ा आतनी अंदर मोटी गाडी चे अने कोई सामेवाडो आपणने इजा करीशे के उचे नई कहिंक मोटू वाहन आवे एनो पन अहंकार जुदो होई छे कहिंक पोलीस नी वर्दी आवी जाये एनो पन तोर एनो पन अहंकार जुदो होई छे अमदावाद मा गीता मंदीर पासे एक वर्द्यां थी पसार थवानू थोयू संतोंने अन रगडा पेटिस्तनी लारी वाडो एक गरीब बानस ए लारी चलावे ने गुजरान पोताना कुटुमनू करतो होई अन पची रॉंग साइडे कहीं केने प्रवेश करे होशे पोलीस तुमा की होतो ना पाडवी जुई है सारी जीते ना पाडवी जुई है कदाज कहीं गुस्से थे इन शब्द पन कहवा जुई है पन इटला थी संतोश न थयो विशेश अहंकार वर्दीनों हतो पिलो केचे जवुचू पाचो मारी बुल थाईगी छता पन ए लारी नी अंदर श्टाव चालू हो तो इना उपर रगड़ो ए गरम हतो ए नी अंदर पिला टमलर द्वारा टब द्वारा ए रगड़ो बर्यो अने पिला गरीप मानस ना मोड़ा उबर पोलिस है चांट हो पांत दस मीट हजू ओफिस बंधवानी बाक्यों जाके आउतिकाले आऊजे वह पिलाने शेर मां क्या रहवा जेवू। आसवालाने लिवाना चे चोकस अपड़े अटकावा जोईये पन अटकावती वक्ते पन योग्य वी नहीं के विवेकतो जोईयेज। माटे राक्षस थशो अने त्राण युगनी अंदर तेओ राक्षस थया सती युगनी अंदर हिरनाक्ष अने हिरनने कश्यपू। त्रेता युगनी अंदर रावन अने कुम करण द्वापर नी अंदर दंत वक्रने शीशु पाल। बनने खोब रात्ना करेचे के अमारा थी बुल थाईगी अमने माप करो। उख wird पत्र बननत वक्र अंने शीशु पाल इनो नाश करवा मटे कुरुष्ण अवतार ए प्रुथीव पर थकेF म्याइप। अवतार थवानों चे राम प्रभू ए प्रगट थवाना चे आ प्रथम प्रयोजन प्रथम हेतु रामा अवतार नो ए शिवजी पार्वती जी ने संबड़ावयो पार्वती केछे के बिजू कहीं प्रयोजन छे बिजू कहीं आओ हेतू छे ए समय शिवजी बिजो हेतू नी वात करता एक कहे छे कि वुरुंदा एक खुबज पतिवरता बाई हती सती बाई हती एना पतिनु नाम हतु जालंदर परंतु जलंदर ए राक्षसी वृत्तिनों मा दर्मनो नाश करतो ने अधर्मने प्रोच्सान आपतो तो देवता विखुब प्रयत्न करे आपना बाईनु सत एउ हतू पतिवरता नो प्रभाव एउ हतो के कोई एनो नाश करी शकता नोता पतिवरता पणू हवु ये सारू छे ए दर्म छे परंतु जारे जारे दर्मनी ओठ राखी ने ए अधर्मनु पोशन थतु होई बगवान सहन करीलेता नथी। अधर्मनु पोशन थतु होई बगवान सहन करीलेता नथी। अधर्मनु पोशन थतु होई बगवान सहन करीलेता नथी। रामा अवतार दारण करशो ते समय तमारी गेराजरीमा मारो पती रावन बनीने आवशेने तमारी पत्नीनु अफरण करशे। वरुन्दा ए पोते जालंदर नो आ प्रकारे नास थयो एटले पोते प्रभूने आओ शाप आपेचे। बगवान एना शापनो ए स्विकार करीले चे कारण के अधर्मन उच्छेद ए बगवान पोते करवा मागता था। एटले रामा अवतार प्रुथी पर थयो एनो आ द्वितिय हेतु बिजू प्रयोजन छे। त्यार पची पार्वती ये पूछे का बिजू कहीं विशेश्वात प्रभू बाकी होईतो। ए समय शिव जी पोते केचे कि नारद ये बगवानने शाप आपयो एनी वाच्छो आप जानो छो। पार्वती पूछे चे के नारद तो बगवानना उत्तम बक्त चे बगवाननू मन केवाई चे। अखंड बगवाननू रटन करता रेचे लोकोंने पन बगवानना भजन नी अंदर जोडेचे। ए नारद बगवानने शाप शामाटे आपे। शिव जी कैचे तो सामबलो त्यारे नारद ए बगवानने शाप आपयो एनी कथा हूँ आपने सुनावो छू। एक समय नारद ए पोते फर्ता फर्ता हिमालाईनी अंदर पदार्या। हिमालाईनी अंदर फर्ता ता आम तो नारद क्यारे स्थिर रेतान थी अखंड पोते तेओनू विच्रणे चालू जोईचे। परन्तु हिमाले नी अंदर एक वारते ओने तप करवानों विचार आयो तप करू ओए तो स्थीर तो थाईने व्यस्वूच पड़े एले पोते स्थीर बन्या चे समाधी लगावी दीचे खुब उंडा ध्याननी अंदर उत्री गया चे अहार निंद्रानों बदानों त्याक करदी दो चे तप नी अंदर मगन बन्या चे ए वक्ते इंद्र ने विचार थयो के खरेखर नारज्जो यथार्थ तप करी लेशे तो मारी इंद्र पदवी चिनवी लेशे तरेकने गादी ने पड़ी छे अन फिल्मों नी अंदर पन बतावता के कई जाजू तप करवा ब अनि अब दा अत्तारे वुदू चालू थिऊ चे गादी खेचवानू बदू एटल अईया पन चिंता थवा लागी चे के गादी आपड़ी जशेतो एटले प्रहत्न नो प्रारम करी दिदो एक एक दारासभ्यन मनावानू खेचवानू अईया पन इंद्र एके के ओ प्रह करी दिया चे ना तपनो बंग करो कामदेवे माया फेलावी पोतानी कामनू जोर एव्यापवा लागियू चे अफस्रावने मुकली भोग पदा सर्जी दिदा वातावर ने उँ भू करी दिदू परंतु नारजी पोताना तपनी अंदर थी सैच पन चलाई मान थता नथी नारदे करोद न कर्यो और प्रिय शब्दो कईन एने संतुष्ट कर्यो आ कथा नारजी फरता फरता इंद्रनी सब्बाम पदार्या और पची केच आपे मने ब्रश्ट करवा मटे कामदेवने मुकलियो तो परंतु मारी सामे कामदेवनु शु चाली शके भगवाननों बक्त मारू मन हुँ वश करी शक्यो छू अन कामदेव पन मने डगावी न शक्यो आ प्रमाणे ज्या पन ज्याए त्या पोतानी या जीतनी पोतानी विजये नी हम्मेशा वात पोते कर्या करेचे पची फर्ता फर्ता शीव पासे पदार्या अने शीव ने केचे के में काम जीती लिदो छे काम मारा थी जीताई गयो अध्यात्न मारगे कोई पन दोश जीतायो है इनो अहंकार करवो ए अनुचित छे क्यारे कोई दोश जीत्यानों अहंकार कोई पन साधके करवो न जोईए मान जीत्यानों आपने सेज अहंकार आवी जाए के मारो क्रोध जीताई गयो, मारो लोब जीताई गयो आउ क्यारे बोली न शकाए क्यारे कयो दोश पुनह पाचो आवे चे काई नक्की न थी सवब्री साइट जार वर्ष सुधी पाणी माज बैठाता काम नो एक अंकूर पन फुटतो नो तो पन कौन जाने माचलानू मैथून जोई अने पुनह काम वास्तना ए प्रजवली थाई उठी अने फरी थी ये गुरुहस्ता स्रमनी अंदर पोते प्रवेश करी चुकिया अध्यात में मारगे गम्मे तेटला गुण आपड़ी अंदर आवे छता पन कोई दोशने जित्यानो अहंकार एक यारे करवो न जोई ये पन नारद आ वात्तोंनों स्विकार न करी शक्या त्यों शिवजी समक्ष पोते अहंकार करवा लागया छे शिवे ना पाड़ी के तमें मारी आगल तो वात करी पन फरता फरता क्यार एक विश्णू बगवान आगल जाओ त्यारे बुल्थी पन तमें जे कामने परास्त कर्यों छे इनी वात न न करता नारदे मनमा विचार कर्यों के शिवे ने मारी इर्षा आवे चेटले आवी वात मने करे छे काण के हुँए ना थी आगल वदी न जो एना माटे मने बगवान आगल वात करवानी ना पड़े छे शिवे जी समक्ष तो पोते ना पाड़ी कहां वात नहीं करिये परन्तु आ अवंकारनी वात स्व प्रशंसा महराजे शिक्षापत्रीमा ना पाड़ी छे श्वेश लागा न खर्थव्या क्यारे पोताना वखान ये पोतानी जाते क्यारे न करवा भगवान स्वामिराज ना पाड़े छे परन्तु मारो तमारो बद्धान अनुबव छे दिवस मा अथवा तो महिना मा एकाद वार आपड़ा वखाण जाते न करिया होई यो बताओ तो खरा दिवस क्या रेक आपड़ा वखाण यदी महिन होता तो अथवा तो कईक नी कईक रिते ए शब्द ए आपड़ा मुखनी अंदर ती निकडी जाएच संतो केचे का वखाण नी बावना अंदर ती अहंकार नो फोर्स क्यों अचे उल्टी जे वोचे एक वार पेटनी अंदर वदू बेगू था इन कच्रो अन पची गम्मे तिटलो प्रहतने उल्टी ने दबावानों करिये इन पण कौन जाणे बार निकडीक जाएचे ए मंदर थी अहंकार एक वार जागरत था है जे पची एक आढ्या वगर रेवा तो नाथी नारजी फरता फरता विश्न बगवान पासे पदारेया बगवान ते ओने बेटया बगवान कहचे गणा दी उसे पदारेया नारज जी के चाहां बगवान गणा दीवस वीती गया थोड़ाक समय पहला मने संकल्थ्यों के हिमालाई मा जैने तप करिये मेत अपनो प्रारम करियो और गणा बदा वर्शों वीती गया तप करतो तो देवतावई विचार करियो नारज जीनो तपो भं करिये पन प्रभू मारी सामे देवनुशु चाले अन काम देवता मने परास्त करवायो खुब प्रहत न करियो बहुँ दम पचाडा करिया पन प्रभू एक काम देवता मने परास्त न करी शक्यो वड़ी पाच्या मने शिवजी मले आतो शिवजी मने एम केता था के तमारी समक्ष वात न करू पण प्रभु आप तो जानो छो ना तो शिवने इरश्याओ एटले वात करे बाकी मारे आपनी आगल वात करे आवगर चाले खरू मारे तमारी समक्ष निखालस्ता थी वातनी रजिवात तो चक्कस करवी जुएन प्रभु आतो शिवने थोडिक इरश्याओ काण के शिवे कामदेवने बाडवा माटे तरीजू लोचन खोलू पड़ियू तू मारे तो बैथिच काम पती ग्यू शिवने तो तरीजी आँख तरीजू तारे काम देव मर्यो मारे तो बै आखो द्वाराच काम पती ग्यू एटला प्रभु आम तो मारी मोट अपनी वात्तो भीजी शू करू तमारी आगड मारा थी विश्यष कहीं तो कहए नी आज़ी田 आम केता केता थोड़ु-थोडु मियन नाकता नाकता ए बगव लिख्यूनुपते समझी गया नारद ने केछे गे ही नारद तमार बेसे कंत Whoo आवा सब संतना समरन माते तो बीजानों काम फड़ी जए तो ऺमारा मां वो काम क्या थि संबभाविय के तमारा मां व can क्या ती होए नारद जी केछे led히 प्रभु आपनी आम बोले चे कुरूपा नारजी थोड़ा कापड़ा जेवाच चे आम बोले नी गणिवार आपड़े बोलिया चे प्रवचन पाराइन बहुँ सारी थिव और कोक मलवावेक। स्वामी बहुँ सारू बोलिया ठीक चे बुदु आतो बापानी कुरूपा चे आम बार्थी बापानी कुरूपा बोलाएन अंदर मैनत करेला कल्ला कोनी गणतरी थाए क्या अटली मैनत करी पची नंबर आवेद ने आम बार आपड़े बोलिये चे जुदु अंदर हंकार होई कोई पुछे आगर कोनू चे संत्वावेने स्वामी आतो बदु बापानू चे ने गणि बापानी पन क्यारे वापरवा आपे ने आ प्रकार नी आपड़ी भावना होई चे बोलिये खरा कारियानों संपत्तीनों कड़ानों मनमा पुर्ण अहंकार होई छता पन बार्थी आपड़े बापानू महरादनू नाम एने आगल राखी ने पोताना अहंकार ने विचारी उर्यंकूरेवु गरबतर उबारी बेगी सोमय दारिहु उखारी पन हमारसे वकहित कारी मुनिकरहितमम कउतुक होई अवसी उपाया करबी में सोई विष्ण बगवाने विचार करयो के करूना नीदीमन दीख विचारी उर्यंकूरेवु गरबतर उबारी नारदना उर्नी अंदर नारदना रदैनी अंदर एक अंकूर फुटियो छे बेगी सो में डारी हुँ उखारी ए अंकूर मोटू थाइन जाड बने ए पला ए अंकूर ने मारे उखाडी नाखो छे कारण के पन हमार सेवक हित कारी बगवान नी प्रतिक्न्या चे बगवाने बगतोना हमेशा हित करना राचे हित चिंतक चे इले बगवाने पोते संकल्प करेओ छे के मारा मुनीनू हित थाई योहों उपाय करीश बगवान स्वामिल्यान प्रतमना 62 ना वच्चनावत नी अंदर कहे छे के बगवान तो गर्व गंजन चे बगवान विजु कई आपड़ी पासे थी स्विकार करता न थी गड़पूर नी अंदर एकवार महरादने संबाफो ये प्रश्ण पूछयो के प्रभू आप शु जमोचो ए वक्ते महराज पोते बोले आता के मारा भक्तना रदेनी अंदर जेकी अहंकार उधाई थाई छे ए अहंकार अमें जमी ये छे मान बगवान पोते जमी जाई छे भक्तने जेकी अहंकार उत्पन थयो होए एक कोईकनी अंदर प्रवेश करी ने अथवा तो बगवान स्वयम पोते येव निमित उभू करी अने अहंकार न पोते नाश करी नाखे छे बगवान जानेचे जीवनी अवलाई बगवान जानेचे के जीवने सेज यश मलशे अने पोतानी जवात करशे केन उपनी शदनी अंदर खुब सुन्दर कथावेचे देव अने दानवनों युद्ध थतु होएचे दानों खुब बढ़नी अंदर होयेचे दानों परास्त थता न थी देवो बगवानने प्रात्ना करेचे बगवान केक हेल्प लाइन आपो अने बगवान केक मदद करेचे अने खरेखर बगवाननी मदद द्वारा देवताओ पोते जीती शक्या परन्तों जीत पची पार्टी गोठवी शेंपेइन पार्टी बढ़ा गोठवतावेचे न विजयनी अंदर एवीक एक पार्टी गोठवीचे दारूनी प्यालियो ए देवताओ परस्पर एक बीजाने पाई देयाचे और एक mutual पोते बढ़ाश मारी रेयाचे एवक्ते अगनी देवताओ पोते उबा थेया अगनी केह चे आतो मारू जोर एटले योद दनी अंदर बदा वीजयाई प्राब्त करी शक्या वायू देवताओ पोताणी पोताणी वात करवाला गया बगवाने विचार करियो के मारी मदद थी मारी कुरुपा थी या विजय प्राप्त करी शक्या अने देवोना मनमा अहंकार केम प्रवेश करी चुक्यो बगवाने एक यक्षनू सरूपदारन करियो पोते नीचे पदार्या अन पची त्या इंद्रना दर्बान इंदर प्रव वायू देवता तेहां पदारे यक्षनी सामे पूछी को तु कौन चे एके मारी वादपची पहला तु कौन चे वाद कर ए वक्ते पहला वायू देवता के चे मने ओड़क तो न थी समगर प्रुथवी नू समगर जीव प्राणी मात्रनू संचालन करनार हूं वायू चु जारो टननी शीप इने उचकी उचकी नाखी पल्टावी नाखू ए मारी ताकाद चे बोलतारे शु काम करूँ चे ए वक्ती यक्ष के चे बीजू विशेश कई काम करू न थी आ गास्तनू तरनकलू पड़ियू चे एन यहां थी थोड़क दूर खसेडी आपन एके मारी मोटा मोटा मकान हूँ पाडी नाखून गास्तना तरनकला ने हटावानी बात करे चे एके मेरबानी करिया आटलू तो करिया पो बीजू कही मारे जोईतू न थी आने वायू देवताय प्रेत न करियो एक फूटशू एक सेंटीमीटर नहीं एक मिलीमीटर पन तरनकलू खस तक करीन ब्यासी गया इंद्रे जाने उक आगो पाच्यो थयू लागे चे बीजा ने जड़ना देवताने मुकले आतिया पदारया पेला है पुछी तो कोण चे हूँ जड़नो देवताच्यो बोलो तार शू काम करू छे एके मारू अतनकलो थोड़ू बिंजवी आपन एक बिंजवानी शू वाद करेचे अमना चापाम वांचुने मुंबई निंदर केकली तकलीप मारा थकीत थाई गई के अना सुनामी आवी जायन हूँ नक्की करूं तो बलबला ने पच्छाडी नाखू कोई नगरपाली कानी ताकात नाथी गटरो उब्रही जाए पची इस परेत ने करियो एक तनकलू पण बिंजवी ना शक्या फरी थी आपन पाचा बेक टू पेविलियन अगनी देवता पदार्या अगनी ने केच एक बुलो तमे कोण चो अगनी देवता बदू प्रज्वलित करी नाखू एक आटलू तनकलू जरा बाड़िया पन एक तनकलू बाड़वाने शु वाद कराचू मोटा मोटा अमेरिकानी अंदर जंगलो बाड़ी ना खूचू हेलिकप्टर द्वारा वृष्टी थाए वरसात पाड़े चतापन क्यारे आग ओलाई ने यवी मारामा ताकाच चे शक्ती चे तू एक तनकलानी वाद करेच एके मेरबानी करीन अटलीक रूपा करो प्रहत्न करेओ खुब प्रहत्न करेओ दम पचाडा करे आगिनी देवताई एक त्रणकलाने बाड़ी न शक्या खुब उदास्त थाई गया पुनह पाच्या पदार्या इंद्र स्वैम पदार्या अने खरेखर मस्तक जुकावियू कि कौन चो तम में एवक्ते उमादेवी प्रगट थेया अने बान करावेचेक मुर्खाओ जिना लीद्य तमें विजय प्राप्त करी शक्या ए साक्षात बगवान पोते यक्षनू सरुपधारण करीने आवेया चे तमें एक त्रणकलू बाड़ी शको एवी ताकात नथी एक त्रणकलान बिंजवी शको एक त्रणकलाने उड़ावी शको एवी कोईना मा सेज पन ताकात नथी छता पन अहंकार करो छो मानस मात्रनिया वृत्ती छे कईक सेज सत्ता यश प्राप्त थाई एडले महारा थकी थयू बाकी आपड़ा थी कई थय शकेऊ नथी एक वार स्रीजी इसे विन ती खरें करता हर्ता तो आप चो अपने प्रात्ना करें अशह दाता खाचर बीज़ा अपन जी अरी बक्तों ते महाराज मार नेके च्छ और शुरा खाचर पड़ा दिता नथी सुराखाचर के हुँ तो तयार अच्छू महाराज कियो जुओ हुए एक थी दस सुधी गणिश अन सुराखाचर एम बोले के वर्साद वर्सो तो दोध मार वर्साद अपड़े वर्साओ बदा राजी थेगे अक सुराखाचर तो आपड़ो ज मानस से अमना बोली जशे अन महाराजे गणतरी करवानों प्रारम करेओ एक बे आबाजी बदा सुराखाचर ने के बोल सुराखाचर बोली ज़ोड़ थी के वर्साद वर्सो बे तरणवार बोली जाके कदाच एक मागू पाच्छू आम बढ़ाम तकलिप थाए तो के बे तरणवार बोली ज़ा सुराखाचर बोलवानों प्रारम करेचे पण कई बोलता नथी त्रण, चार, पांच सुधी पहुचा है अबदा सुराखाचर ने गोदामाराला बोलला आप पांचे पहुची गया अवे तो माण थोड़ा कज बाकी रहाचे गणव दो प्रेत न करे च, साथ, आठ, नवन एम करता करता बदा सुराखाचर नी टोले वड़ी गया था खुब प्रेत न करे ओ किटला के तेनु मडू पॉडू करीन बोलावा प्रेत न करे चे पण 10 बोलाई गया बदा महराच के चे के बस अवे पूरू थाईगी बदा सुराखाचर ने फरी वड़ी अन जीव दस नी पूर्णा होती थाई अन सुराखाचर के दोध मार वर्साद वर्सो महराच के ना के काउंटिंग पूरू थाईगी अवे ना चाले एक थी दस सुधी गणतरी थाईगी बदाई सुराख खचर ने खुब दमकाया कला सुरा एक थी दस सुधी कटलो टाइम मड़ेओ इमा एक वाक्य ना बोली शकाई सुराख खचर के मार तो गणुए बोलतु तू एक एक वक्ते दस दस वार बोलू तू के एक आंकड़ो बोलें वर्साद वर्सो बे बोलें वर्साद वर्सो एउ दस वार बोलू तू पन बोलाए तोने कौन जाने जीब उपर हजार तन्नू वजन मुकईग्यू एवी जीब भारे थे गईती बोली ना शकाई महराद नी इच्चा हो एटलू ज आपड़े बोली शक्ये गुनात इतानन स्वामी चौथा प्रकर्णी वातमा लख्यू छे चालवामा बोलवामा हरेक क्रियामा जे कई सुजी आवे ते बगवान नी प्रेणा छे एम समझू आजे हूँ बोली शको छो आप सामबडी शको छो कही काम करी शकी है सिवा करी है मंदिर नी जमीन लई शकी है कही काम करी शकी है दिल्ली अक्षरदामनी जमीन मा आपड़ो कदाच केंक बुद्धी चाली होए आपड़े इम थाए के में काम करियू बुली जेओ कैरे पतुद नथी बगवान ने संत ए आपणे निमित बनावे चे आपणे कोईनू पालन पोशन करता है आपणे थाई गर्दना तमाम सब्योंनू तुँ पालन पोशन हूँ करू चुन मंत्रियों ने अम थाई के गुजरातनू हूँ चलावू चुन बई गुजरातनू के शिवा जीना मनमा कईक आओ अहंकार थेयो के समगर महराष्टनू पालन पोशन हूँ करू चुन समर्थ स्वामी रामदास ना मननी अंदर खबर पड़ी के शिवा जीने अहंकार थेयो चे एक वार सरोवर किनारे लई गया अन सरोवर ना तट उपर त्या बार जग्या उप अहंकार न करिश के समगर महराष्टना तमाम जीओनू पोशन हूँ करू चुन बदाने जमाड नारा ए बगवान चे लक्षमी जीनोन विश्णू नो पणके एक आओ प्रसंग चे कीडी नू पोशन कोण करे चे लक्षमी जीना कपाल नी अंदर थी चानलानो चोखो अन्य बगवान एनू पोशन करिऊ इठले बदानू पोशन करना रजा बगवान चे परंतु मानसना मन्नी अंदर अहंकार एक प्रकारी आओ था जतो हैं चे परंतु बगवाननू तो बिरूत चे एब रानू अहंकार टाल शे परमान सोय पोताना पदनी अंद लक्यू प्रमान सोशु केचे सखी अंग अभीमान आनिश्मा सखी अंग अभीमान आनिश्मा रखे गण तीरे रखे सखी अंग अभीमान आनिश्मा रखे गण तीरे सखी ताहेरा गुण सखी गर्व गंजन एनु नाम चे सखी गर्व गंजन एनु नाम चे भगवाननु नाम शुचे गर्व गंजन चे एपोताना बक्तन रदेनी अंदर गर्व उत्पन थयो होए एनो नाश एपोते करी नाक शे अया नारदना मन नी अंदर गर्व थयो चे एनो नाश करवा मटे बगवाने पोते संकल्प करयो नारजी अहंकार साथे पोते बगवानने प्रणाम करी अन त्या थी निकडिया अन बगवान विश्णुए संकल्प मात्रे ए मायानू सर्जन करी दिदू भगवानेक मायावी नगरी आखी उभी करी दिदी छे बनावटी नगरी चारसो गाउनी अंदर आखीया नगरी फेलाईली छे ए नगरीना राजा साशन करतानू नाम चे शिल निधी राजा शिल निधी राजा ए नगरीना पोते राजा चे अन राज्यनी अंदर आनंद मंग ફરહેશ્વને અખું વાત વરનચે નારજ્જ્જ્જ ժરવેશગે છે કે पूछू के राज्यानी अंदर उचसवचे хватारो आयोजन में करवा मागिये चे एनो आ उत्सव चे आप मारा दर्बानी अंदर महेलनी अंदर पदारो नारद मुनी महेलनी अंदर पोते पदारया चे राजाई उचीत आदर सतकार करयो राजाई प्रणाम करया एवक्ते राजा पोतानी दिकरी ने विश्व मोहीनी ने आ नारद मुनी नी समक्ष लावया राजाई पोतानी कन्या ने रुशी ना चरणों मा वंदन प्रणाम न कराया पन लखे चे ग्रंथोनी अंदर के राजाई पोतानी छोकरी ने बतावी हवे रुशी ने मुनी समक्ष कोई दियस पोतानी दिकरी ए बतावानी नो है परंतु पोतानी दिकरी बतावी अने वक्ते नारद मुनी नी पन नजर गई स्त्रीनी सामे रुशी नी नजर गई अने मननी अंदर कई चल बलाट ए शरू थयो एमा पाच्या रुशी ये पुछियो के मुनी मारे दिकरी ने के ओ वर प्राप्त थशे ए तमे जराक जोईया पोने नारद ना मनमा थयो के मारा करता कोई सारो मूरतियों आने मलशे नई हता भगवान ना भग्त ब्रह्मचरिय निष्टता पन एक वार रूप जोयू नावा संकल्प थवा लागया एमा पन पाच्या आपेला राजाय वात करी के मारे दिकरी नो हाथ जोईया पो अवे कोई दिवा साधू एस्त्रीना हाथ जोवाई नी आम तो कोई ना हाथ ना जोवाई काण के बगवाने जे नक्की करिया आप युचे लखेलू छे कोई दिवा स्रेखामा जोवा मात्र थी कई फिर फार थवानों नथी छता आपन नारद आ विश्व मोहीनी नो हाथ पकड़ियो अने संतो वाद करेचे के लेधर करंट लागियो हाथ नो स्पर्ष थयो अने खरेखर नारद ना मन्नी अंदर विकार उत्पन थाई गयो राजा पुछे चे के बोलो तो खरा मुनी केम चुप थी गया नारक गडीक नी अंदर हाथ नी अंदर जोवे फरीथी प अने जे परण शे श्रुष्टी नू संचालन कर शे एम नतु लख्यू संचालन करेचे ए परण शे परन्तु नारद एक काम मुनी ने पन खोटू बोलावे चे असत तेन उच्चारण ए नारद पोते करीर्या ए वक्ते नारद जी नमनमा संकल्प करयो के लगन करवा तो आ राद जी फोड़ पाड़ता न थीक वर राजया बनीन हाजरी आप पीछे राजयान तो कहवाई नी ये समय काण के नहीं तो राजयान मननी अंदर पाच्चू दुख था एक आवा साधू क्यां परणवा तैयार थेया इल्ले राजया के चे के बे दिवस पची आ प्रमाण स्वयमवर्नों आयोजन करेलू छे एनी अंदर बदा देश्विदेश्ति मुरतिया बदा राज कुवरो एबदा या पदार वाना छे नारज जी ये मनमा विचार करयो के आपड़े पन मुरतिया बनू छे परन्तु रूप जुईयान मारा माथे तो जटा छे शरीर उपर बवगवा कपड़ा चे आवा कपड़ा वालान कोण वरे तो सारा मा सारा कपड़ा दारन करवा पड़े रूप बनाव पड़े मेकप करो पड़े पहला तो रूप तो प्राप्त थाओ जुईयान सारू इले बगवान पासे पोते पदार्या रूप प्राप्त करवा माटे ए समय थी कदा चालिवावतु अशेक गुणनी सामे कोई जोताद न थी, रूप हाँ, चहरो गमी जाए, इटले सेजे सेजे पाकू थाई जाए, एमाई आपन रूप नी नारजी ये विननती करी बगवान पासे पोते पदार्या, अने बगवान समक्ष विश्णू समक्ष ग प्रभु एहि मोही, आनबाती नहीं, पावव ओही, जेही भी दिनात होई, ही तही मोरा, करहू सोबेगी, दासमे तोरा निज माया बल, देखी बिसाला, ही अहन सी बोले, दीन दयाला नारज जी बगवान विश्णू न विरंती करता केच, हे प्रभु आपनू रूप मने आपो, कान के बगवान नुँ विश्णू रूक मनिये, पत्रणी अंदर लख्यू तो बगवानने संबोधन, त्रिबू अन सुन्दर, के प्रभु त्रणे लोकनी अंदर सौथी सुन करिए, बगवान पासे गे आन बगवान विश्णू न मना संकल्प था, चेक हमेशा तो मारी बख्ती मागता हुए, आज ये रूप केम मागे चे, नारज जी मनमा विश्णू मोहिनी मारी साथे लगन नहीं करे, मेरभानी करीन तमारो रूप, ये मने आपो, हूं तमारो द हीत थाए यू कहिंक तमें करो पहला रूप मागी उपण कहिंक भगवान निक रुपाधियाऊ बोले गियो के प्रभु जेरीते मारू हीत थाए यू तमें कहिंक कर जो भगवान विष्णू एपोते मन्नियंदर मलकाई चे के बहु मोटी मोटी वातो करता ता कामदेवने जि एही बिदी होई ही परमहीत नारद सुनहु तुमार सोई हम करबन आन कच्छू बच्चन नम्रुश हमार आगल तुलसी रासपोते चौपाई निंदर लखेचे कूपत मागरुज बयाकुल रोगी बैदन देही सुन हूम निजोगी एही बिदी हीत तुमार मैधर उही कही अस अंतर हीत प्रभु बयाव। क्यारे आपता नथी वडुद्रानी इंदर एक बाईनो दिकरो मादो पड़े खुप दानकडो होतो अन डॉक्टरे बंदी करी के दुदने लिदे रोग थाये उचे बारे बिमारी चे यहने मेरबानी करीन दुदनी कई आइटम खवडावतानी और दुद पीवडावतानी गणावदाद यूसो वी त्या बालक रडवा लागे बालक बहु आगरे करे शेक मम्मी मने दूद आपो अन गणावदाद यूसो शुदी बालक रड़े माता थी जोयू न गयू अन माताई थोडुक दूद पायू अन चोकरो एकदम सिरियस थाईगयो चोकरो मृत्तियू डॉक्तरे पूचुक में वाद करी ती ता छता पन तमें केम आवू करियू एके बालक बहु आगरे करतो तेटले मारा थी रेवायू नहीं एटले दयाए वस थाई अन मेने थोडुक दूद पायू डॉक्तर के तमें दया न थी करी एनाव एनी तो तमें हिंसा करी छे एने बगवान नी रीत थोड़ीक विचीत्र लागे आपने बगवान शा माटे आवू करता आशे बगवान नी रीत विचीत्र चे परंतु एमनों हेतु शुद्ध होई छे एक वार एक गामनी बहार वदा लिमबडा ना जाड उपर उची टोच उपर एक काबर नु बच्चु एक एक उडवा माटे जतु तुन उत्राइण नो समय के एक पूरो थयो होशे अन जाड उपर पतंग बदा टिंग गई गया होई एनि दोरी पण बदी लटकती होई एमा काबर ना बच्चानो पग एक दोरी नी अंदर बराई गयो अन आखु बच्चु ये जाड पर उण्दू थाई गयो चे डाली उपर एक पग खाली दोरी नी अंदर लटक गयो चे अन बराबर एव विंटलई गयो चे काबर नुँ बच्चु प्रहत न करे चे छता पण पग निकरतो न थी खुब प्रहत न करे ओ एना मातापिता ने एना बिजा के परिवार जनों ने खबर पड़ी गीक बच्चु बराई गयो चे अन बदा चितकार करी उठिया चे बुमो पाड़े चे पण बच्चा ने निकाले करी ते एलोको प्रहत न करवा जये चे पण ने काड़ी शक्ता न थी नीचे गामना मानसो पन टोड़े वड़ी गया सीडी लाववी पन सीडी त्यासुदी पहुचे वी नोथी कई बाजू भी राखवी एक दम जाड़नी नानकडी कुमली टोच उपर आ गटना बनी रही चे लोको नी आखमा आसू आवे चे के बगवान श्यामाटे आवू करता आशे बगवान नानकडा बच्चानो शू दोस चे एज वक्ते अचानक एक मोटो कागडो आयो अन कागडो आई अन काबर नू बच्चू जे लटकतू तू एनी पीठू पर चांच मारवा लागयो फरी थी लोको ने बगवान उपर तिरस्कार थे योक बगवान बच्चू आटलू तो दुखी थतू तू एन इंदर पाच्चा तमे आशू ओचू छे के कागडो पिलो मास्तनों लोचो खेच वाजाईचे अन कागडो गड़िये गड़िये एपला काबर ना बच्चाने पेटने पकडवा जाए पण इनी चांचनी अंदर एनू पेट आउतू न थी अनेक वार कागडा ये प्रेत न करियो, एनू बच्चानों पेट आविग्यों जिव खेच वाग ワो अन तरत याबन नू बच्च्चू दोरी माथी निकडिग्यों कागडा नि चांच माथी पन निकडिग्यों उडवा लाग्यो बगवाननी रीत थोड़ी विचीत्र चे बचावुतु बच्चाने पण कागडाना निमित ध्वारा बचावुतु बिजा कोई ए प्रेत्न करिए रीते नहीं कागडो चांच मारे एन खेचे एना ध्वारा बच्चानो पग ए दोरी माथी निकडी जाए रीत बगवाननी आपने थोड़ीक विचीत्र लागे चे पणे मारू तमारू दरेकनू हीत करवा जेता होये चे माहराजे पला गाडा वड़ान मार खवडायो कटलू विचीत्र लागे के बेसाडे एनो बढ़लो आओ पण मार खवडा इन बगवाने शु करियो एनू जनम जनम नुझे वेर हतु ए वेर मटावी रिदू आनननी अंदर ए खरी बगत बवबीमार पड़या खुब पड़े चे शास्त्री जी महराजने प्रातना करेक स्वामियनों रोग मताडी दो शास्त्री जी महराज के एक एक दीवस मा एक एक जनम ओचो थाई चे वह बगवान नीया रीत चे आपड़े समझी शक्ता न थी केंक रोग आपीने पण आपड़ू सारू करवा मागता था एक बगवान केम आओ करे चे अहां नारज जी साथे पन बगवान केंक आओ वर्ताव करवाना चे बगवाने वर्दाना प्युग जाओ तमारू हीत थाशे तेवहूं करेश नारज जी ये पोतानु हित शेमा मानियुतू, रूप मड़े, एमा हीत मानियुतू, बगवाने जुदू हित मानियुतू, नारज जी कुँख खुश थाईया चे, नारज जी स्वैम्वरनी अंदर पदार्या, पन बगवाने एवी रचना करी ती कौन जाने बगवाने केऊ बिभू बनाई हुआ शे, बगवान एहु रूप आपी तुके नारद जी ने पोतानू मोडू ए विष्णुनू लागे, अने पची जिटला कई लोको त्या बैठाओ ये स्वयमवर नी अंदर एने नारद देखाए, अने पेली जे कूवरी वर्वा आववानी एती एने वा वांदरो छे, इने वांदरो देखाए, आवी जातनी गोठवन ए भगवाने पोते करी दी देचे, नारद जी स्वयमवर नी अंदर पोते पदार्या छे, शंकरना बे गण तया फरताता, भगवाननी कुरुपा थी ए पन जानी गया कानू रूपतो वांदरानू छे, विश्व मोहिनी ने वरवा अमाटे बदा राह जोई रहाचे, कि क्या रहे विश्व मोहिनी आपे किटला कवाल सेट कर वाला गया, किटला कॉलर सेट करे छे, पोतानी जाते बदू सेटिंग करी रहाचे, अमना आवे नहीं फोटो पड़ावने तो गड़िये गड़ी गोठवई गया, एके बहु पाचल जी एन कदाच आगल वाला सीलेक कल लेतो, एले पेलला बेसु सारू, नारज जी बराबर पेलली सीट पर गोठवई गया छे, पोते खुब आनन माचे, लोकोन आश्चरी लागे छे का मूनी क्या स्वयम वर्मा पदारिया, कान के बदान तो नारज देखाए, पन बले के कदाच आशिर्वाद आप्पा आवे आशे, आउ मानी अन पची नारज जी नो कोई तिरसकार करतू धिन नारज जी पल्ली सीट पर गोठवई गया छे, पोते पन पोताना देहने शनगार वाला गया छे, राह जो वाला गया छे, अन बदा फरीती तत्पर थाई गया छे, जागरत थाई गया छे, बराबर टटार थाई गया डिला डब थाया तान चेतन आवी गयू, सेज जहराथ थाईन विश्व मुहिनी आवे छे, त्यां खरेकर बदामा चेतन तत्वनों प्रवेश थाई गयो छे, आन आरज जी राह चे, एजेवी प्रथम पदारवा जती ती, अन पेलली सिट नी अंदर नारज जी ने जोया, नारज जी संकल्प करता तक अमना अपणी नजीक आवशें, मारा थी तो रूपबान कोई छेद नहीं, एले चोकस आपणा गडानी अंदर ज माला पड़ी समझों, अमना विश् मोहिनी ये नारज नु रूप जोईन वांद्रा नु रूप देखायू, एके मारा मानसोना लगननी अंदर, आ वांद्रो क्या थी गुसी गुए, एकदम गुसे थे कि आकड़ी उतावली थेगे, हाथ नी अंदर थी माला पड़ी जाए, इवी स्थिती थेगे, पन कोण ज गुसे थेगे, नारज जी ने तो कैंसल करवाने, पन आखी नाखी लाइन कैंसल करी नाखी, एके लाइन मा जऊद न थी कोई नी पासे, पिला बीचारा बैठाता के अमारोश वांगुन आबात्त वाओ, बंगत मा पीरस्वा, नी आपन को गमतो ना वेटले का आखी लाइ करी शक्ती नाथी, परन्तो संतनी लाइन माजे गोठोई जाएने, एपन आबाद बची जाएचे, पन नारज ना मन्नी अंदर काम नो अंकूर उठेव हैचे, नारज पोते समझी शक्ता नाथी, नारज गेचे वांदो नी एक वार ट्राय करिये, पन उदास नही थयू, स् अमना विश्व मोहिनी आऊशे, और फरी थी माला पेराऊशे, और बराबर विश्व मोहिनी पाची तिया आववा गेईन, फरी थी आ वांदराने जोयो, फरी थी गुस्ते थाई गई, और एक द मकले उठी ने बापुजीन केचे, एक मारा स्वयम वर्मा, आवा वांदरा अने शुकरवा बोलाओचो, नारजी पने एक दमाकला उतावला थेग्याक मारू मोडू आटलू रूपवांचे छता पनमने वांदरा जेओ केहम केचे, समझी शकता नती, और त्याज, बिजा कोई राज कुवर ने ए विश्व मोहिनी माला पेरावती नती, पन बगवान विश्व मोहिनी ये वरमाला पेरावी डी, और बगवान विश्व लाइने, उने पोतिय तो आथे न कड़ी गया, नारजी विचार करेंगी मने रूपा आपीं चे तरपिंडी मारी साथे करी गया, अवे यहेमने जाते जो लगनम आउउ तूथ मने उल्लू शुकरवा बन आयो बेमा थी आपड़े नक्की कल्यत्तमार जहुआ तो हूँ ना जाद पण आउँ श्या माटे धंदो बगवाने करयो एकदम गुस्य थे गया अमना बगवानने शाप आपू के आत्मा त्या करी लव नारजीन आत्मा गात करवा सुधीनों विचारावी जाये छे खरे खर लोक नी अंदर जिवा जेऊ नथी बगवान विष्णुने शाप अपूच चे आज ये तो विष्णु पासे जवूद छे आखा जगत नी अंदर मारी मश्करी करावी एक दम दुतवाता एपो ते त्या थी निकडे चे बगवान विष्णुने मडवा मटे क्षिर सागर अंदर बगवान विष्णु त्या बिराशता होई मडवा जाए चे त्या सामे रस्तानी अंदर बगवान विष्णु रतनी अंदर आवता होई चे हामे थी बाजुमा लक्ष्मी जी उपाच अन बाजुमा विष्व मोहिनी एक बाजु लक्ष्मी एक बाजु लक्ष्मी थतावे चे एक हाथ लक्षमी ना खबा उपर चने एक आत विश्व मोहीनी ना खबा पर चे वदार हैरान नारद जी ने करी रिया चे अन नारद जी ने जो या नारद ने केचे कैम नारद शु तभियत पाणी तो बराबर चे ने अम आकडा उतावला थेन क्या जाओ चो मारी खराब करू चुके त्यारे तो तमे मारी खराब करी जने अवे तमारो वारो चे अकडा उतावला नारद थे गया ता नारद एक दम गुस्से थे गया अने पची पोते केचे परसंपदा सकहू नहीं देखी तुमरे इरश्या कपट बिसेशी मथत सिंदुरो द्रही ब जोराय हू सुरन प्रेरी बिश पान कराय हू असुर सुराविश संकरही आपुरमामनी चारू स्वारत साथक कुटिल तुम सदा कपट बिहवारू पची आगल पोते चौपाइनी अंदर तुलसिदास लखे चे परमस्वतंत्रन सीर पर कोई बाव ही मन ही करहू तुम सोई बले ही मन्दमन देही बल करहू भी समयाह राश नही कचुपर गरहू नारद जी ये बगवान समक्ष गुस्य थ्या चे अने बगवान विष्टूने नारद जी केचे के तमे कोईनी संपती कोईनो उतकर्ष तमे जोई शकता न थी आखी दुनियामा सवथी वदारमा वदार इरिशावे तो तमारामा चे अतीशे इरिशाळू तमे चो अतीशे कपटी तमे चो समुद्र मन्थन थयू प्रभुहू जानू चू समुद्र मन्थन मा देवोने दानवे सगलो सरखो पुरुशार्थ करियो चे पण आपे एउ कपट करियो दानवोने तमे मदीरा पान करावी दिदू अने महादेवने तमे मुर्ख बनाये दरियामा थी जेर निकडियो एमादेवने पिवडावी दिदू अने तमे एटला चालाक चो एटला बुद्धी शाली चो मिठी मिठी वातो करीन मनी लई गया लक्ष्मी जी तमे लेगा बगवान तमारू बद्धू कपट हूँ जानू चो अत्यार सुधी तमे जे दंदा करया चे ना तो तमने कोई कैनारों मळयो नथी तमे स्वतंत्र चो तमारा माथा उपर कोई छे नहीं एटले तमने कोई कई शक्तू नथी मन फावेतें वर्तो चो सारा ने खराब करो चो और खराब ने सारा करो चो जराई हरक शोक तमने थतो नथी करम सिद्धान्त मा तो तमें मानतात नथी जैसी करनी वैसी बरनी तमने सिद्धान्त क्या थी लागू पड़े कान के बीजा बदाने कर्मनू फोड आपनारा तमे चो पन तमारों पन क कर्म नों चोपडो राख्यों तौ तमारे नरक मांजाव दोब गर्माल्ट याख्या ट्रवार आवे तमारा कर्मबदा वीलिध न रासिता इनीयों दोप Son तुम्हें जेकरी कल्यान करो चो ने एपन बधु तमहरा स्वाख्थ मांते च करो चो एम कई नेक भकते नारजी ना रदैनी बावनाने वाच्यापत लख्युचे गजराजे तार तुने आवने को जावने को खावने को मिराबाई तारी हे रोहीदास तार तुने चामडा मड ख़ावनी पजावने को गोणी का आतारी है नर्सी मेलता को तार्यों तुने व्यहवार चलावने को जैदेव रुशी तार्यों तुने इस्तुति बजावनेको बजावनेको सु कहें छे कब भगवान लोको तोने भक्त वसल कैछे पण एमा पन तारो प्स्वार्थ छे ती गाजारादने तारे गजेंद्रा नो मोक्ष करे वह चाना माटे आवने को जावने को तारे कई सारू वहन नो तुमर तुन एटले गजरादने ते तारेयो छे एक सारी गाड़ी तारे जोईती तीन एटले गजरादनों वोक्षते करेयो छे खावने पकावने को मिराबाई तारी हे ताने रसोयानी कमी हे ती एटले मिराबाई ने तारी छे बाकी तू कई मीरा बाई ने तारे ओ नो तो बगवान विश्टू ने ठपको आपी रहा छे रोहीदास तारे तुने चामड़ा मढवने को तारे चपल बई उहारा थता नो ता एटले रोहीदास ने बाटा इन कंपनी उपर कई शरू करवी है से बगवान ने पोता नी एटल गणिकाने तारी केक एक नाजगान करे ने बगवान यक आनंद किल्लोल करी शके एना माटे गणिकाने तारी नरसी मेताने तारे ओ शैन रुशी तार्योतों ने स्तुती बनावने को, जैदेव ने तार्योतारी स्तुती बनावे एना माटे तू बहु श्वार्थी छे, स्वार्थ वगर कश्चु काम करतो न थी, आ प्रमाणे बहु ठपको नारज जीपोते आपे छे, लक्ष्मी जी बातूम बाजुमा उबात ल लक्ष्मी जीती सहन न थयू ए बगवान विष्णुने के चे ब्रभु अठकाओ अठकाओ आनी हद थाई चे बहु बोली रहा चे नी जबान उपर सेच कंट्रोल तो तम्हें करो बगवान के चे आपद उनके रोज एना मोडे वखान ज आपड़े सांबलया चे न के रोज आ मदर मदूरां बदु मदूर मदूर लागतू तो अन आजे मारू के मेने बदू खराब लागे चे रोद तो मारी ऍस्तुती करतोतो प्रात्ना करतोतो तो अजे मने घालो देचे आँवा बग्तो ना मोडे थी गालो क्या qualche सांबलवा हमड़े पक्तो नी गाळू एत तो मने गीनी नाल्यू जेवी लागे चे एटला जे बले ना मोडा माती गालो निकले अने कोक दिवस आपडे गालो सांबली ये तो कोक ने प्रेणा मले नके बगवान ने पन गालो देना रा मले चे तो आपडे पन गाल सांबल सांबली लेवी एटले लक्षमी जी तमे चिंता ना क आवदू प्री प्लानिंग प्रमाणे थैर्यू छे आवदू मारा आयोजन माद छे अने वक्ते नारद पोते विष्णुने शाप अपता के छे बंचे हुमोही जवनिधर देहा सोईतनूतर हुँ स्रापमम एहा कपी आकृति तुम कीनी हमारी करह ही किसस हाय तुमारी मम उपकार किन तुम बारी नारी भी रह तुम होब दुखारी हे प्रबु तमे जे मानावनों शरीर दारण करीन मने ठग्यो हवे हुँ तमने शाप अपूछुक तमे मनुष्णुन शरीर दारण करो तमे चतुर भूज छो विष्णु बगवान पन तमे दिबूज वाडा थाओ आप रुथी पर मानाव दे दारण करो तमे मारू वानर नु रूप वनायू जाओ तमने हुँ शाप आपूछु के एज वांदराओ तमने मदद करशे वांदराओनी मदद लिदाव अगर तम पन दुखी थशो आ प्रमाणे नारदे बगवानने शाप आपयो परन्तु बगवाने तो राजी थका एज शाप पोताना मस्तक उपर चड़ायो जियो बगवाने शाप मस्तके चड़ायो को नारद बराबर चे तमारा शाप प्रमाणे अमे उचीत आचरण करशू एओ जन करी यन त्या उभाता नारदने अंतर रष्टी थई मननी अंदर थी काम नो अहंकार नो पढ़दो कहीं खटी गयो बगवानना चरण नी अंदर पढ़िया विननती करवाला गया प्रातना करेचे रुधन करेचे प्रभू मारा थी बहु मोटी भूल थई गयी मने माफ करो म देचे मारों शाप मिठ्या थाए एक युँ करो बगवान कहेचे तमारों साप तो मिठ्या नहीं थाए मारी इच्छाथी थयू अधो से परन्त आतो मननी अंदर कैंग अहंकार जागरत थेयो तो काम जित्यानों कैंग अहंकार उग उगयो तो हुनहेँ सहन करी श अपने विचारू के बगवान आना द्वारा कहीं क आपने सारू कराव मागे चे अब्दुल कलामे पोताना पुस्तक मा पोताना जीवन नो खुब सुन्दर प्रसंग लख्यों चे राष्टपती अब्दुल कलामे 57 नी अंदर अब्दुल कलाम एपोते दहरादू नी अंदर एक परिक्षा पमाटे गया बेंगलोन नी अंदर पोते उनिवर्सिटी नी अंदर पोते अभ्यास करयो साइंस ना पोते सनातक थया चे अन पची तेओनी इच्चाहती पाइलोट बनवानी ट्रेनिंग पन थोड़ी गणी के एक प्राप्त करीती यानी परिक्षा मेटे तै नदीर ना पुझारीनं नाम हतु लक्ष्मण शास्त्री है वाद करीती गतो तू त्यां देहरादून बाजू जाएचे तो हर्दवार मां गंगा किनारे जजेन स्नान करी नावजे इटले कला में विचार कर्यों कि पूजारी मने पुच्छे के स्नान कर्यूं के नहीं तुमारे ना पाड़ी वी पड़े इटले हूं स्नान करी ने जो कला में पोते हर्दवार पदार्या गंगा मा अस्तनान कर्यूं अन किनारा उपर शिवानन्द आस्त्रम छे शिवानन्द आस्त्रम नी अंदर शिवानन बाबा त्यां पोते रहता आशे इने पोते मडवा माटे गया कला में जेओ आस्त्रम मां प्रभेश कर्यो ए वक्ते शिवालन स्वामी पोते पैलूज वाक्य बोले छे के शामाटे तारा मुख पर आटलीवुदी उदासी छे अंतरे आमी बगवाननी कृपाथी संत पोते जानी शक्या अन पछी पिला स्वामी जीए पूच्छु के शामाटे तारा मुख पर आटलीवुदी उदासी छे हवे तुमने ए प्रश्ण न पुच्टो के मारी उदासी नू कारण तमे केम जानीू मैं कोई पन रित्या जानी लिदू छे पण दिकरातू उदास्त न थाईशु ए वक्ते कलामे पोताना रदैनी वाचा ठालावता कीदू के मारे पाइलोट थाऊ तो बगवाने मने पाइलोट न बनायो ए वक्ते शिवानन स्वामी एक इदू के तारा मनमा ते पाइलोट थ पण बगवाने तने आना करता के एक वधारे आपपानू विचारियो छे इटले तने बगवान पाइलोट न थी बनावता कलामे पोतानी आत्मकथामा पुस्तक मा लख्यू छे खरे खर एउद थयू मारी पाइलोट बनवानी इच्छा तियू न थाई शक्यो पन बगवान तो तो आखी जिनगी विमान उडालीन पूरू थाई जात पचास साइट के सित्तिर जार पगार मलत पड़न्तु आटली सत्ता साइबीतो प्राप्त न करी शक्या होत आपने बलागे एक बगवान मने ओच्छू आपे छे बगवान कैंक वधार आपपा मागता होय दुखी करीने पण का इक सारू करवा मागता होय एले नारज जीना लगन न थवा दीदा वर्षो पची नारज जी विश्णु बगवान साथी एकांत मा बैठा होय चे एवक्ते नारज जी जो यू के बगवान थोड़ाक मुड मां चे एटले प्रेम्थी प्रश्ण पुछे बगवान किटला इस समय थी मारा मन मा एक शंका रही जाये चे विश्णु के पूछो एके बगवान तमें गुस्से नहीं थाओ ना के कोई गुस्से नहीं थाओ बगवान मेरबानी करीन मने उत्तरापक मने वांद्रो केम बनायो तो तमें विश्णु केचे अजू आने थोड़ुक मलमा रही गिव लागेचे एटले बगवान ने पोते प्रश्ण पुछे बगवान बीजु केंक रूप आपिवत तो चालत पड़मने वांद्रो तमें केम बतायो वांद्रो केम बनायो बगवान विश्णु केचे काखी जिनगी लगन करया पची वांद्रा ना थवु पड़े टले के लगन करया पची वांद्रा जेव आच्रण न करू पड़े टले पहला थोड़ी क्षणों माटे मेतने वांद्रो बनावी दिदो ना चही नट मर्कट की बांती नारी विवस्च सकर नर सकल गोसाई कह तुलसीदा से लगन करया पची वांद्रा नीजेम आखी जिंगी साइड सित्यल वर्षतारे वांद्रा थवु न पड़े एटले थोड़ा कल्लाक पुड़े टो मेतने वांद्रो बनी दिदो नाराज जी के तो तो बहु सारू कर्यों के बगवान तमे मारी रक्षा एकरी चे नाराज जी शीवनागणोंने शाप आपियोतो के तमे राक्षस थशो एपोते रावण ने कुम करण थेया आतर बगवान विष्णुपन मानव शरीत दारण करवानों निर्णे करयो चे एपोते राम थवाना चे हवे बिजाय बे प्रयोजन चे मनु अने शत्रुपानुने प्रताब बानुनु त्यार पची राम पोते प्रगट थवाना चे अयोध्या नग्रिनी अंदर रगुकुलनी अंदर ए रगुकुल के उखतु अनकेवा संजोगोनी अंदर राम नो प्रादुर बावतियो ए बगवान ना प्रगट्टे ना उत्सवनी वात या अपड़े आवती का स्री स्वामी नारायन बगवाननी जय स्वामी नारायन